हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं SANJEEV TOMAR एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और आपके लिए हमने जो दोस्तों SSC GD का एक स्पेशल बेंच स्टार्ट किया है, ये स्पेशली यूपी पुलिस के लिए भी रहेगा दोस्तों, तो उसकी एक क्लास लेकर आया हूँ। आज की जो क्लास है ये बहुत ही अच्छी क्लास होने वाली है। क्यों? क्योंकि ये अच्छी इसलिए है दोस्तों क्योंकि ये आज अनुपात समानुपात की ratioandproportion की क्या है, एक बेसिक क्लास है। कैसी क्लास है? बेसिक क्लास। तो बेसिक क्लास के लिए आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है बेसिक क्लास के थ्रू, क्योंकि आपको पता लग जाता है इस चैप्टर के अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं और क्या-क्या इसके अंदर हो सकता है। ठीक है। दूसरी बात, अगर ये बेसिक क्लास है तो आपको एक बात और समझनी है। ठीक, हमारी क्लास का जो फॉर्मेट है वो फॉर्मेट इस तरीके से बना हुआ, तो कैसा बनाया है वो फॉर्मेट? वो फॉर्मेट है दोस्तों, अगर क्लास की बात की जाए तो फॉर्मेट एक तो है बेसिक क्लास के थ्रू, ठीक है ना, और एक है आपका लेक्चर के थ्रू। तो बेसिक क्लास जो होगी, बेसिक क्लास में तो आपको सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, ठीक है ना। जो भी सारी जिस तरह की जितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, जितने टाइप हो सकते हैं, ठीक है ना। और इसके बाद अगर देख लीजिए बेसिक क्लास जैसे ही खत फिनिश हो जाएगी तो उसके बाद लेक्चर शुरू होंगे। लेक्चर क्लास बेसिक के अंदर ऐसा है कि आपको बहुत ही बारीकी से और बहुत ही बेसिक तरीके, बेसिक वे में आपको जो भी क्वेश्चन है उनके टाइप कराए जाएंगे, ठीक है ना। बट लेक्चर के अंदर ऐसा नहीं होगा दोस्तों। लेक्चर के अंदर तो यानी बहुत तेज़ी से और जितना हो सकते हैं, जितने भी क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व किए जा सकते हैं वे सोल्व किए जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के विचार से। आज का विचार क्या है? आज का विचार है, पहचान से मिला काम बहुत देर तक नहीं रहता। पहचान से मिला काम, लेकिन काम से मिली पहचान आजीवन रहती है। ये बात सच है दोस्तों कि आपको क्या ध्यान में रखना है कि जो पहचान से अगर काम मिलता है आपको तो ज़्यादा दिन तक नहीं रुकेगा। इसलिए दोस्तों आपको अपना काम इतनी मेहनत और शिद्दत के साथ करना है कि आपकी पहचान आजीवन बनी रही उस काम पर, ठीक है ना। तो मेहनत और आपको इतनी शिद्दत से करनी है कि आपको कामयाबी जल्द से जल्द मिल जाए और आपको यानी आपकी एक पहचान बन जाए ताउम्र, जिससे बच्चे कह सकें कि हाँ ये दोस्त था हमारा, इसने इतनी मेहनत की और इतनी जल्दी से इसका सिलेक्शन हुआ। तो ठीक है दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के इसी भाव और इसी विचार के साथ, इसी भाव और इसी विचार को मन में रखते हुए आज की क्लास शुरू करते हैं। तो एक फॉर्मेट बनाया गया दोस्तों, ये जो फॉर्मेट दोस्तों तैयार हुआ, स्पेशली अगर बात की जाए तो ये उनके लिए है जो नए बच्चे हैं जो हाल ही में हमारे साथ जुड़े हैं, ठीक है ना, हमारे साथ जुड़ने जुड़े हैं और जिन्हें सिलेबस के में ज़्यादातर प्रॉब्लम है, तो उन बच्चों के लिए चार्ट बनाया गया। इस चार्ट के थ्रू ये जो डिपार्टमेंट दिखाए गए, इन सभी डिपार्टमेंट के अंदर ये चैप्टर मिलने वाला है, ये इसलिए दिखाया गया, ठीक है ना। चलिए, तो आज जो अगर आपके चैप्टर की बात की जाए तो चैप्टर का नाम है यहाँ पर अनुपात और समानुपात, अनुपात और ये है समानुपात, ठीक है ना। अनुपात को बोल दोगे आप रेशो और उसे बोल दोगे आप प्रोपोर्शन, ठीक है ना। रेशो के अगर साइन की अगर बात की जाए, रेशो का साइन होगा ये दोस्तों ये, और प्रोपोर्शन का साइन की अगर बात की जाए तो इसका साइन होगा ये, ये वाला, इसका मीन्स होगा ये डबल, ठीक है ना। मीनिंग क्या होगा इसका, डबल होगा मीनिंग। तो अब समझते हैं क्या बात है, किस तरह से रेशो के आपको क्वेश्चन करने हैं। अब अनुपात, अनुपात का मीन होता है क्या है। अनुपात की अगर बात की जाए, अनुपात का मीनिंग होता है दोस्तों हिस्सा, भाग, टुकड़ा। तो ये सब किसके हैं दोस्तों, अनुपात का मतलब है। अच्छा, या फिर अनुपात मतलब बांटना, कितने अनुपात में बांट दोगे आप, ठीक है। तो अनुपात को ही आप, अनुपात के लिए ही यहाँ पे प्रतिशत भी वर्ड यूज कर सकते हो, बट ये होगा किस तरीके से यूज अभी मैं बताऊंगा, ठीक है ना। तो अब अनुपात के बारे में यहाँ तक तो आपने पढ़ चुके हो, तो अब समझते हैं दोस्तों अनुपात। अनुपात होगा क्या। अनुपात मतलब एक तो अनुपात बोल लोगे जैसे पी अपॉन क्यू, यानी भिन्न को, ये भी एक अनुपात है दोस्तों। यहाँ पर ये अंश है और ये क्या है आपका हर, यानी ये नोमिनेटर ये डिनोमिनेटर, ठीक है ना। तो ये भी आप बोल सकते हो। अच्छा, अगर बात के ये इस वैल्यू को अगर भिन्न है आपकी तो उसे भी आप क्या लिखोगे अनुपात में। तो इस साइन के साथ अगर लिखते हो तो ये अनुपात है, अगर डबल साइन आ जाता है तो क्या बोल दोगे, समान अनुपात में है, ठीक है ना। तो अच्छा, यहाँ तक तो अब ठीक है। रेशो में थोड़ा सा और पढ़ते हैं। देखो रेशो कैसे कह दोगे तुम, भाग या हिस्सा। अगर मैं पूछ लूँ आपको बीस सौ का कित कौन सा हिस्सा है, तो बटे लिख दीजिए, इससे काट दोगे एक बटा पाँच, तो कौन सा हिस्सा है, पांचवा हिस्सा है। अगर प्रतिशत पूछ लिया जाए तो कितना गुना सौ कर दिया जाए, गुना सौ, सौ से सौ कैंसिल कर, सौ का बीस परसेंट है बीस। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सोल्व होंगे। और दूसरी बात, रेशो को इस हिसाब से बांटा जाता है, ठीक है ना। एक ये है। अब आप सोच रहे हैं हिस्सा कैसे, सपोज करो कि आपके पास दो हज़ार है और दो बंदों में बांटने, एक तो ए है, एक बी है, एक ए, ने तीन दो के रेशो में बांटने हैं आपको। तो कैसे बांटोगे, यहाँ पे कितना हो गया, यहाँ पर दो टोटल और गुना दो हज़ार, ठीक है ना, तो एक को मिले आठ सौ, इस हिसाब से। अदरवाइज यहाँ पर टोटल कितना हुआ, पाँच, और पाँच कितने का मल्टीपल हुआ, ये हुआ आपका पाँच चौक बीस, चार चार सौ का, तो इसे मिलेंगे बारह सौ, और से कितने मिले आठ सौ, जितने का ही मल्टीपल इतने का ही मल्टीपल यहाँ पर होगा। तो इस तरीके से ये हिस्सा भी निकला। तो आप अब समझ चुके होंगे, मेरी बात से सभी बात से सहमत हो गए <coughs> कि इसके अंदर कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। आप हिस्सा का बोल सकते हो, प्रतिशत भी बोल सकते हो, भाग भी बोल सकते हो अनुपात को। तो ये जो बात थी मैंने उनके बारे में आपको बताया। अब करते हैं दोस्तों शुरुआत। अच्छा, जो समानुपात होगा उसका मतलब है दोस्तों बराबर, ठीक है, समानुपात पर आधारित प्रश्न। तो चलिए, ये पहला क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे है तीन अनुपात पाँच और बराबर इक्कीस अनुपात एक्स, ठीक है। तो तीन बटे पाँच और यहाँ पे क्या लिख दोगे, इक्कीस बटे एक्स, तो तीन सते इक्कीस, इसकी मल्टीप्लाई इधर कर दीजिए, एक्स बराबर कितना पैंतीस, पाँच सते, तो पैंतीस आपका आंसर रहा, ठीक है ना। तो ऐसे आप सोल्व कर सकते हो। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, देखिए इसे भी देखते हैं। यहाँ पर दिया गया एक पॉइंट पाँच, जस्ट वेट, ठीक है ना, एक पॉइंट दो बटे कितना है तीन पॉइंट पाँच बराबर कितना है एक्स बटे यहाँ पे है सॉरी, तो इससे से काट दोगे, ये मिला चार, चार की इधर मल्टीप्लाई कर दो, एक्स बराबर कितना हुआ बारह चौक अड़तालीस, ठीक है। तो ये मिला आपका आंसर। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं नहीं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन ये सोल्व करना था आपको, इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, ठीक है ना। ये कितना है, यहाँ पे है चार पॉइंट पाँच बटे सात और यहाँ पे कितना है गलत होगा दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, ठीक है ना, क्या है ये क्वेश्चन मार्क, तो जस्ट वेट, यहाँ पे है आपका x, क्या है यहाँ पे x, और यहाँ पे है नौ बटे दो पॉइंट छः। तो जो कट सकता है काट दीजिए, नौ पाँच पैंतालीस पॉइंट पाँच तो ये हो रहा, इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो जब इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो कितना मिल जाएगा, वन पॉइंट थ्री जीरो, ठीक है ना। इस तरीके से सोल्व करना है ये। यहाँ पे ये क्वेश्चन भी सोल्व करना, तो x बटे नौ और बराबर एक बटे चार पॉइंट पाँच, इससे से काट दोगे तो दो, x बराबर कितना मिला दो। तो यहाँ पर भी एक क्वेश्चन और है, यहाँ पर क्या दिया गया, एक पॉइंट पाँच बटे दो पॉइंट तीन और x बटे चार पॉइंट छः, इससे काट दोगे तो दो, दो के गुना इधर कर दीजिए, x बराबर मिला तीन, ठीक है ना। तो एक क्वेश्चन और है, इसे भी कर लेते दोस्तों सोल्व। यहाँ पे कितना सात पॉइंट एक बटे एक्स, यहाँ पे है चौदह पॉइंट दो बटे दो पॉइंट आठ, इससे से काट दोगे तो आप कितना मिल जाएगा ये दो, और दो से से काट दो एक पॉइंट चार, तो एक्स बराबर एक पॉइंट चार आपका आंसर मिला। तो अनुपातिक संख्या पर आधारित प्रश्न देखते हैं, अनुपातिक संख्या पर आधारित प्रश्न। तो यहाँ पे तो यहाँ पे है नौ गुना पच्चीस का मध्य अनुपाती क्या रहेगा, मध्य, मध्य का मतलब दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद जो वैल्यू है उनका रूट निकाल देना है। जब भी ऐसा आप क्या करोगे तो यहाँ से आपको मध्य अनुपाती मिल जाएगा। तो समझे ना आप, मिल जाएगा कितना, तीन गुना पाँच तो पंद्रह इनका मध्य अनुपाती है, ठीक है ना। पंद्रह इनका क्या है मध्य अनुपाती, याद रखना है। मध्य अनुपाती की जब भी बात आएगी आपको करना क्या है, दोनों की मल्टीप्लाई करने के बाद रूट निकाल देना है। यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे है तृतीय अनुपाती, बट तृतीय अनुपाती का फॉर्मूला क्या है, जो सेकंड वैल्यू होती है उसका लिखो दो दफा उसे और बटे ये। अब इस वैल्यू को काट दोगे तो यहाँ से कितना मिल जाएगा पिछहत्तर, कितना मिल जाएगा ये पिछहत्तर मिला, ठीक है। यहाँ पे है दोस्तों चतुर्थ अनुपाती, तो चतुर्थ अनुपाती में कितना है, देखिए संख्या क्या है यहाँ पे छः पाँच इक्कीस, तो छः पाँच इक्कीस है, छः अनुपात पाँच ये था इक्कीस, इक्कीस में रख दिया आपने एक्स, तो छः बटे पाँच और यहाँ पर हो गया इक्कीस बटे एक्स, ठीक है ना। तो नॉर्मली आप सोल्व करते हैं, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ, इसकी मल्टीप्लाई तीन दूनी तीन सते इक्कीस और पैंतीस, यानी पैंतीस बटे कितना रहा दो, तो सत्रह पॉइंट कितना मिला पाँच, ठीक है ना। अब एक क्वेश्चन हो रहा है यहाँ पे है प्रथम अनुपात, अगर प्रथम का अनुपात पूछा गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वहाँ पे भी एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है एक्स अनुपात आठ, ठीक है ना, बराबर पाँच अनुपात दो पॉइंट पाँच, तो बटे रख दीजिए एक्स बटे आठ, तो पाँच बटे कितना दो पॉइंट पाँच दो, तो एक्स बराबर कितना हो गया सोलह, एक्स बराबर कितना हो गया सोलह। अनुपात का मान ज्ञात करना, अब अनुपात का मान भी ज्ञात करना है आपको, ठीक है ना, जैसा कहा गया वैसा सोल्व करते हैं दोस्तों। चलते हैं, ये रहा दोस्तों क्वेश्चन आपका। अच्छा यहाँ पे याद रखना, जो जिसकी जगह वैल्यू है जैसे दी गई तो वो उसका मान होगा, ये आपको याद रखना है। अब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, जैसे यहाँ x बटे वाई चार बटे पाँच है, यानी x की जगह कितना x के बराबर चार है और y के बराबर पाँच, तो इस फॉर्मूले में यहाँ पर रख दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, रख दोगे आप तो ठीक है। यहाँ पर कितना पाँच एक्स माइनस के तीन वाई बटे छः एक्स प्लस के तीन वाई, एक्स की जगह चार रखोगे आप और तीन की जगह पाँच, ठीक है ना। यहाँ पर हुआ कितना बीस, यहाँ पर हुए पंद्रह, यहाँ पर कितना चौबीस, यहाँ पर पंद्रह, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर हो गया उनतालीस, ठीक है ना। तो यही रहा आपका आंसर बस, कितना पाँच बटे उनतालीस, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर जो दिया गया सामने उसकी वैल्यू है ए की तो छः है, तो पाँच गुना छः प्लस के तीन गुना पाँच, तो पाँच गुना छः माइनस के तीन गुना पाँच, तो तीस और पंद्रह पैंतालीस बटे कितना बचा पंद्रह, तो पंद्रह थी पैंतालीस, तीन मिला ये आंसर आपको। ये तीन एक का रेशो है, कितने का है तीन एक का। तो यहाँ पर जो भी वैल्यू सामने दी गई वो भी उसी का मान है। तो चार गुना दो माइनस के दो गुना तीन, यहाँ पे कितना है तीन गुना दो प्लस के दो गुना तीन, तो यहाँ पे कितना हुआ आठ, यहाँ पे छः, तो दो मिला। यहाँ पे कितना है छः, यहाँ पे भी छः, बारह, तो इसका मतलब एक बटा छः आपका आंसर मिला, ठीक है ना।
यहाँ पर इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करोगे, x की वैल्यू तो है तीन, y की है चार, तो पुट कर दीजिए दो गुना तीन प्लस के चार, और यहाँ पे कितना है तीन गुना तीन माइनस के दो गुना चार, तो छः चार दस, और यहाँ पे कितना नौ, नौ में से आठ जाने के बाद एक, तो यही रहा कितना दस बटा एक आपका आंसर। अब जोड़ घटाव पर आधारित जैसा कह, कहा गया वैसा आपको करना होगा, ठीक है ना, नहीं तो दोस्तों आपको समस्या हो सकती है। सत्रह उन्नीस के प्रत्येक पद में से क्या घटाया जाए कि अनुपात कितना हो जाए, यहाँ पर ये देखिए पाँच सात हो जाए, ठीक है ना। तो इतना क्या घटाया जाए कि अनुपात पाँच सात हो जाए। <coughs> तो अगर देख लिया जाए यहाँ पर कितना है सत्रह, जस्ट वेट, यहाँ पर है सत्रह और यहाँ पर कितना है पाँच, इसमें से से घटाओगे तो बारह और इसमें से से घटाओगे बारह। अगर ये वैल्यू सेम बचती है तो फिर यही वैल्यू घटानी होगी आपको, क्योंकि ये घटाओगे तो अनुपात ये मिला होगा, समझे ना। तो आंसर रहा आपका सिर्फ बारह। तो यहाँ पर भी बताना है तीन अनुपात पाँच के प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए कि अनुपात यह बन जाए। तो ठीक है, करना तो यहाँ पर भी वही है, तीन अनुपात पाँच और यहाँ पर कितना दो अनुपात तीन, ठीक है ना। में क्या जोड़ा जाए कि कितना हो जाए, दो अनुपात तीन हो जाए, ठीक है ना। अच्छा, तो क्या जोड़ा जाए देखना। तो समझ आया दोस्तों आपको। देखो यहाँ पर हुई ना प्रॉब्लम, इस तरह से प्रॉब्लम होती है इन क्वेश्चनों में। फिर देखो हुई ना दोस्तों प्रॉब्लम, तो कैसे, वरना एक जोड़ दो और यहाँ पे भी एक जोड़ दो, ठीक है ना। जब जोड़ दोगे तो यहाँ कितना हुआ चार और यहाँ पे हुआ छः, जब काट दोगे तो दो तीन का रेशो रहा, ये मिला ना दो तीन का, इसलिए यहाँ पे ऐसा सोल्व करना था, ठीक है ना। आया समझ आपको। तो चलिए नेक्स्ट पर, यहाँ पर क्या कहा गया, दो संख्याओं का अनुपात दिया गया ये, प्रत्येक संख्या में पाँच जोड़ने पर अनुपात यह हो जाता है, पाँच जोड़ने पर, ठीक है ना।
तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चाहे तो आप इन्हीं के तरीके से अगर आप सोल्व करना चाह रहे तो कर सकते हो आप। देखिए पहली संख्या क्या थी, सात एक्स प्लस के पाँच, तो जोड़ना ही होगा आपको, नौ एक्स प्लस पाँच, तो फिर कितना हो जाएगा चार बटे पाँच। यहाँ तक अगर कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है तो अच्छा, अगर ऐसा नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इसके बाद अगर आप देखना चाह रहे तो एक तरीका और है, जैसे सात, यहाँ पर सात नौ का रेशो था और यहाँ पर कितना था पाँच चार और पाँच का, तो देख लिया जाए तो यहाँ पर कितना बचा अंतर दो, और यहाँ पर कितना बचा एक, तो ये सेम करना आपको, कितने के मल्टीप्लाई दो की, तो दो के मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर कितना बचा, यहाँ पर बचा एक, एक को बोल दे उसने कितना पाँच, तो पाँच का हुआ मल्टीपल, ठीक है ना। उसने पूछा कि बड़ी संख्या क्या होगी, ठीक है ना, तो क्या पूछा गया कि बड़ी संख्या क्या होगी। यहाँ पर बड़ी संख्या अगर देख लिया जाए तो कौन सी है बड़ी संख्या, यहाँ पर बड़ी संख्या है नौ, तो नौ भी कितने का मल्टीपल पाँच, तो पाँच नौ पैंतालीस। तो इस तरीके से आप ये क्वेश्चन सोल्व कर सकते हो, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट एक और देखते हैं। यहाँ पे ये क्वेश्चन दिया गया, दो संख्या दो राशियाँ दो तीन के अनुपात में, कितने दो तीन के अनुपात में, प्रत्येक में से पाँच घटाया जाए तो तीन पाँच का रेशो रह जाता है, कितना तीन पाँच का। यहाँ पे एक का अंतर, यहाँ पे दो का, तो ये अंतर बराबर कर दीजिए, हो गया ना। यहाँ कितने का अंतर एक, एक को कह दिया उसने पाँच, तो पाँच ही का रहा मल्टीपल। अगर ये पाँच का मल्टीपल रहा तो छोटी संख्या कौन सी होगी, तो छोटी संख्या होगी पाँच चौक बीस, तो यहाँ पर कितना पाँच की मल्टीप्लाई करनी होगी, पाँच चौक बीस, बीस सॉरी ठीक है ना, कितने रही बीस, ये संख्या आपकी ठीक रही। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चन सोल्व करने थे, ठीक है ना। तो कुछ और क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी देखते हैं संख्याओं पर आधारित किस तरह से करने आसानी से। सॉरी दोस्तों, चलिए समझते हैं इन क्वेश्चनों को। यहाँ पे ये पहला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करोगे। तीन संख्याएं दिए गई यहाँ पे, दस, पंद्रह और चौबीस के रेशो में। यदि तीनों संख्याओं का योग अट्ठानवे है, बट हमारी संख्याओं का योग कितना है पाँच चार नौ, तो हमारी संख्याओं का तो उनचास है। इसे बोला कितना उसने नाइन्टी एट, क्या बोला है उसने नाइन्टी एट बोला है उसने।
ठीक है ना। तो कितने का मल्टीपल है, ये है मल्टीपल दो का। तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए कौन सी है, ये है बड़ी, तो कितने की मल्टीप्लाई, दो की, तो कितना होगा फोर्टी एट, ठीक है ना। ये रहा आपका आंसर। नेक्स्ट पर चलते हैं। यहाँ पे क्या है दोस्तों, एक विद्यालय में चार सौ विद्यार्थी थे, जिनमें चार लड़के और जिनमें लड़के और लड़कियों का अनुपात ये था। पचास लड़कियां और आ गई, तो लड़कों लड़कियों का अनुपात ये था, यानी कितने थे टोटल चार सौ, है ना। पर <coughs> सॉरी दोस्तों, बॉयज़ एंड गर्ल्स का रेशो क्या था, पहली बात तो यह है, ये तो था पाँच और तीन का, तो टोटल कितना बना आठ, टोटल था आठ, और आठ को उसने कितना बोल दिया था चार सौ, तो आठ पंच चालीस, पचास का मल्टीपल। तो अब पहले संख्या कितनी थी, तो इसका मतलब यहाँ पर भी मल्टीप्लाई होगा, ये भी इसका मल्टीपल है, ये भी इसका मल्टीपल, ठीक है ना। तो अगर ये मल्टीपल है, ये कितने का, ये भी पचास का, तो ये कितना रहा ढाई सौ, और ये भी पचास का, ये रहा कितना डेढ़ सौ। उसने कहा पचास लड़कियां और आ गई, तो पचास और ऐड कर दीजिए, ढाई सौ तो एज it is, ये हुआ दो सौ, तो ये हुआ पच्चीस पंजे और पच्चीस चौक, तो ये मिला अनुपात, ठीक है ना, पाँच चार का अनुपात मिला। यहाँ तक अगर कोई समस्या है तो बताइए दोस्तों मुझे, ठीक है। अगर अदरवाइज नहीं समस्या है तो फिर चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या करना है, दो संख्याओं का अनुपात दिया गया आपका, कितना अनुपात है, एक तो तीन दो का अनुपात है, और जबकि उनका योग डेढ़ सौ है, तो छोटी संख्या कौन सी होगी। आसान सवाल है, तो यही चीज़ से कर सकते हो। योग कितना है यहाँ पर पाँच, और पाँच को बोल कितना दिया उसने, पाँच को बोल दिया यहाँ पे डेढ़ सौ, तो मल्टीपल कितना तीस का, अगर तीस का मल्टीपल है तो ये भी तीस का मल्टीपल, तो छोटी संख्या यहाँ पर कर दीजिए मल्टीप्लाई, तो साठ मिला आंसर आपको, ठीक है ना। यहाँ पे चलते हैं नेक्स्ट, ध्यान से देखना दोस्तों क्या कहा गया। कक्षा में चार पाँच तीन के अनुपात में छात्र थे, प्रत्येक कक्षा में पंद्रह छात्र और बढ़ गए, जिससे उनका तीन अनुपात पाँच छः चार हो गया। प्रारंभ में तीसरी कक्षा में कितने छात्र थे?
ठीक है, तीसरी कक्षा में कितने छात्र थे ये हमें बताना है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसा आपको कहा गया वैसा कर लेते हैं। यहाँ पर स्टार्टिंग में अगर बात की जाए तो दो के अनुपात से आप सोल्व करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है ना। कितने, दो के अनुपात से। अगर दो के अनुपात से सोल्व करना चाह रहे तो इजी वे में सोल्व हो जाएगा, नहीं तो आपको थोड़ी सी समस्या का सामना करना पड़ेगा। यहाँ पे स्टार्टिंग में चार पाँच था और यहाँ पे भी स्टार्टिंग में कितना था, पाँच और छः। यहाँ पे अगर देख लिया जाए तो कितना रेशो, यहाँ पर अंतर कितना था, यहाँ पर अंतर एक का और यहाँ पर भी अंतर एक का। इसका मतलब अगर अंतर एक का तो यहाँ पर भी अंतर एक का ही रहेगा। एक को बोल दिया उसने कितना, क्या बोल दिया एक को, एक को बोल दिया उसने यहाँ पर पंद्रह, तो पंद्रह का ही मल्टीपल कितना, पंद्रह का मल्टीपल। तो प्रारंभ में तीसरी कक्षा में कितने छात्र थे, तीसरी कक्षा में, तो पंद्रह का मल्टीपल, तो यहाँ पर कितना था ये रेशो तीन। अब तीन में भी कितने का मल्टीपल रहेगा, पंद्रह का, पंद्रह तिया पैंतालीस छात्र थे उसमें। कितने थे, पैंतालीस छात्र हुए ना, कितने इजी। तो एक क्वेश्चन और है, ये भी करते हैं दोस्तों क्वेश्चन। यहाँ पर कहा क्या गया, जैसा कहा गया वैसा आपको करना है, ठीक है ना, थोड़ा सा ध्यान से देखिए दोस्तों। यहाँ पर कहा गया एक संख्या का पच्चीस परसेंट, एक संख्या कितना है पच्चीस परसेंट, यानी पहली संख्या एक्स थी इसका पच्चीस परसेंट बटे सौ, दूसरी संख्या के बीस परसेंट के बराबर है बीस बटे सौ, सौ से सौ कैंसिल, पाँच पंजे पर पाँच चौक, तो x बटे वाई बराबर कितना मिला चार बटे पाँच, तो कितना अनुपात रहा चार पाँच का अनुपात, ठीक है ना। यहाँ पर सम्मिलित अनुपात या खंड खंडित अनुपात ज्ञात करना, कौन से, सम्मिलित अनुपात या खंडित अनुपात। अब जैसा कहा गया वैसा आपको करना होगा, ठीक है ना, अदरवाइज नहीं तो आपको प्रॉब्लम सोल्व करने में मुसीबत आ सकती है, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान दीजिए इनमें किस क्वेश्चन के अंदर करना क्या है और किस तरीके से ये क्वेश्चन आपको सोल्व करने हैं, ठीक है ना। चलिए करते हैं सोल्व। यहाँ पर कहा क्या गया, ध्यान से देखिएगा ज़रा। यहाँ पे एक वैल्यू सेम दी गई, जैसे x अनुपात y बराबर कितना है दो अनुपात तीन, और यहाँ पे y अनुपात z बराबर कितना दिया गया दो अनुपात एक। तो हमें सेम करना है, ये y, y same है ना, जो भी कॉमन है उसे सेम कर दीजिए। यहाँ पे तीन की कर दी मल्टीप्लाई और यहाँ पे दो की, अब हमें एक्स वाई और जेड का रेशो मिला कितना, चार छः तीन, कितना मिला, चार छः तीन। तो अब तीनों का अनुपात बताना है तो तीनों का यही रहेगा चार छः तीन। ये लीजिए आंसर मिला। एक और क्वेश्चन करते हैं यहाँ पर, ये क्वेश्चन भी दिया गया, ए अनुपात बी का अनुपात दे रखा है यहाँ पर, कितना ए बी का रेशो एक और चार में, फिर है बी और सी का रेशो कितना दो एक में, फिर सी है और डी का रेशो ये कितना है एक दो में। तो सबसे पहले तो बी कॉमन करना है, यहाँ पे बी कॉमन करोगे तो क्या मिल जाएगा आपको, ध्यान दीजिए, ठीक है ना। सबसे पहले तो बी कॉमन करना है आपको। चलिए बी कॉमन करते तो मिल जाएगा फिर आपको ए बी और सी। तो बी कॉमन करने के लिए यहाँ पे बी की वैल्यू कितनी थी, चार, तो यहाँ पे करनी होगी दो की मल्टीप्लाई, तो कितना मिला यहाँ पे एक चार दो। अब है आगे यहाँ पे सी और डी कितना है, अब सी कॉमन करना होगा। सी की वैल्यू कितनी थी, ध्यान दीजिए, यहाँ पे सी की थी तो कितनी थी, एक मिनट एक मिनट दोस्तों, सी की वैल्यू भी एक दो के अनुपात में थी यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पर दो है सी की, तो यहाँ भी दो के मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये लीजिए। तो यहाँ पर ए बी सी और डी, तो इन सब का रेशो कितना मिला, एक चार दो चार, ये मिला रेशो एक चार दो चार, ठीक है ना। तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम हुई नहीं। तो यहाँ पे देख लेते हैं, तो अब यहाँ पे भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे P और Q का रेशो दिया गया कितना, P और Q का रेशो कितना टू फाइव, और यहाँ पे कितना है, यहाँ पे है Q और R का रेशो यहाँ एक तीन, और यहाँ पे कितना R और S का रेशो दो तीन, ठीक है। तो ये क्या है, PQ कितना है ये PQ। अब Q same करना तो यहाँ पर पाँच की मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ पर पाँच की मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना मिला, ये मिला PQR, तो कितना दो पाँच पंद्रह, ठीक है। यहाँ पर आर की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर आर की वैल्यू है पंद्रह, बट यहाँ पर अगर आर की वैल्यू देख ले जाए तो कितनी है, यहाँ पर है दो, तो सेम करनी होगी। तो यहाँ पर कितने की मल्टीप्लाई कर देते हैं, दो की सब में, और यहाँ पे पंद्रह की। तो अब क्योंकि ये भी तीस हुआ ये भी तीस, तो अब रेशो निकला है दोस्तों ये कितने का, ठीक है ना। ये रेशो रहा P अनुपात Q अनुपात R अनुपात S। तो P का कितना है, P का है चार, ये कितना है दस, ये हो गया तीस, और ये कितना है, ये है पैंतालीस, ठीक है ना। ये मिला आंसर। यहाँ पे एक क्वेश्चन और है दोस्तों, और इस क्वेश्चन को भी सोल्व करते हैं। बस जैसा कहा गया ध्यान से देखना है आपको। यहाँ पे कुछ वैल्यू मिस है, मिस क्या है, यहाँ पे तो दिया हुआ एक बटा तीन और यहाँ पे है एक बटा दो, यानी एक्स बटे वाई की वैल्यू कितनी मिली आपको, एक बटा तीन। इसी तरह से वाई बटे जेड की वैल्यू कितनी दी गई आपको, एक बटा दो। यहाँ वाई की तीन है, यहाँ वाई की कितनी है एक, तो तीन से गुणा कर दीजिए, हुई ना सेम। तो बस एक्स वाई जेड चाहिए था आपको, एक्स वाई जेड, तो कितना मिला यहाँ पे एक्स वाई जेड, ये तो एक, ये तीन और ये छः, तो ये मिला आपका आंसर, ठीक है ना। तो एक आवश्यक सूचना थी दोस्तों आप सभी के लिए। सूचना आप सभी के लिए क्या है कि ये है करंट अफेयर से संबंधित सूचना। हमारे इसी चैनल पर दोस्तों करंट अफेयर्स भी आपको प्रोवाइड पर डे करा दी जाती है। एक हिंदी में होती है, एक इंग्लिश में। हिंदी की अगर देख लिया जाए चार ए एम पर मॉर्निंग में स्टार्ट हो जाती है, ये होती है फाइव ए एम मॉर्निंग से स्टार्ट, ठीक है ना। इसकी खास बात क्या है दोस्तों, इसकी बेनिफिट वाली बात यह है कि ये शॉर्ट वीडियो है। शॉर्ट वीडियोज का मतलब है कि एक मिनट के अंदर जहां आपको डेढ़ से दो घंटे खर्च करने होते हैं करंट अफेयर्स के लिए, लेकिन हमारे इसी चैनल पर एक मिनट के अंदर आपके करंट अफेयर के क्वेश्चन तैयार। तो है ना ये दोस्तों मज़ेदार। तो इसलिए आपको जितना ज़्यादा हो सके हमारे चैनल के साथ जुड़िए और देखिए अच्छी तरीके से। तो इसी के साथ दोस्तों मैं SANJEEV TOMAR एक बार फिर विदाई लेता हूँ आपसे, ठीक है ना। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। Thanks for watching.